ठीक है, अगर लिमिट डज नॉट एग्जिस्ट हो गया तो फंक्शन भी डिसकंटिन्यूअस हो जाएगा। ठीक है, अच्छा ये हम वैसे पहले बोल चुके हैं कि अगर कॉन्टीन्यूस ऑफ डिसकॉन्टिन्यूस या डिसकॉन्टिन्यूस ऑफ डिसकॉन्टिन्यूस इस तरह की अगर कॉम्बिनेशन हो तो उसमें हम पूरा चेक करके ही बताएंगे। कॉन्टीन्यूस ऑफ डिसकॉन्टिन्यूस अगर फंक्शन है वो भी कॉन्टीन्यूस हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। जैसे मान लिया हमने दूसरा एग्जांपल लिया कि f x is equal to x minus one x minus two, ठीक है, बस ये, और g x is equal to हो गया से x square minus one, sorry x square plus one if x is less than zero and x square plus two if x is greater than equal to zero. मान ये दो फंक्शन है। Then discuss continuity of f of g x at x is equal to zero. ठीक है, तो अगर हम इसकी बात करें तो जीरो पे अगर यहां से वैल्यू निकालोगे वन आएगा, जी एक्स की बात करें तो यहां से वैल्यू निकालोगे मतलब एल एच एल तो कितना हो गया वन, आर एच एल और फंक्शनल वैल्यू दोनों कितना हो गया टू, तो जी एक्स तो जीरो पे डिसकॉन्टिन्यूस है। ठीक है, एफ एक्स जो है वो एक पॉलिनोमियल है, तो पॉलिनोमियल तो हमेशा कॉन्टिन्यूस होता है, तो एफ एक्स एक कॉन्टिन्यूस फंक्शन है। तो अगर हम एफ ऑफ जी एक्स की बात करें, ये कॉन्टिन्यूस है हमेशा और ये एक पॉइंट पे डिसकॉन्टिन्यूस है, तो यहां से हम कोई इन्फ्लुएंस नहीं निकाल सकते कि कॉन्टिन्यूस होगा डिसकॉन्टिन्यूस होगा, कुछ भी हो सकता है। ठीक है, अगर दोनों कॉन्टिन्यूस कॉन्टिन्यूस है हमेशा ही, तब तो पूरा फंक्शन कॉन्टिन्यूस होगा, ये तो हम लिखा चुके हैं इस चैप्टर में। बाकी कुछ भी आ जाए, डिसकॉन्टिन्यूस ऑफ डिसकॉन्टिन्यूस या फिर कॉन्टिन्यूस ऑफ डिसकॉन्टिन्यूस, कोई भी आ जाए बाकी, उसके बारे में हम डायरेक्टली कुछ नहीं बता सकते, वो तो निकाल के देखना पड़ेगा। ठीक है, तो x is equal to zero पे बात कर लेते हैं। मतलब जो हमारा निकालने का तरीका था वो हमने ऐसे बोला कि, कि एफ ऑफ जी एक्स की पहले तो हमने वैल्यू निकाल लिया x is equal to zero पे, तो इसमें तो जीरो प्लस जीरो माइनस का कोई झंझट नहीं है, इसमें तो सीधा वैल्यू निकालेंगे। एफ ऑफ जी एक्स की जगह जीरो रख दिया, तो जी जीरो कितना आ गया पहले, ये इन दोनों में क्लोज्ड कहाँ पे है, इस जगह पे, तो यहाँ पे अगर हमने जीरो रखा तो वैल्यू कितना आ गया टू, तो this is nothing but f of two. F two कहाँ से कैलकुलेट होगा, वो तो एफ का एक ही डेफिनेशन है, इसमें अगर मैंने एक्स की जगह टू रखा तो ये तो जीरो हो जाएगा, तो एफ टू कितना हो गया जीरो।
ठीक है? तो अगर मैं मान लिया एच एक्स को एफ़ ऑफ़ जी एक्स बोलूँ, जिसकी हमें कॉन्टिन्यूटी डिस्कस करनी है तो एच ज़ीरो कितना हो गया? ज़ीरो। ये तो एक चीज़ हो गया। दूसरा, अगर मैं लिमिट की बात करूँ, फॉर लिमिट, मान लिया एफ़ ऑफ़ जी एक्स ऐसे लिखा तो ये ज़ीरो को गया तो हमने जी जी से पूछा कि ज़ीरो पे दिक्कत है तो हाँ बिल्कुल, क्योंकि जी के लिए जी ज़ीरो माइनस मतलब एल एच एल तो यहाँ से कितना आएगा? वन। अगर मैं इसमें ज़ीरो रख दूँ, इक्वालिटी मतलब फंक्शनल वैल्यू और आर एच एल दोनों सेकंड डेफिनेशन से आएगा। तो अगर इसमें ज़ीरो रख दें तो वैल्यू कितना आ जाएगा? टू। तो एल एच एल तो वन है, आर एच एल टू है। ठीक है? तो अगर मैं बोलूँ कि एक्स ज़ीरो को जा रहा है तो जी से पूछा उसको दिक्कत है तो उसने बोला बिल्कुल दिक्कत है, क्योंकि L H L R H L उसका अलग अलग है। उस पर तो इस बात का फ़र्क पड़ता है कि जो अंदर वाला ज़ीरो है वो कौन सा ज़ीरो है, ज़ीरो माइनस या ज़ीरो प्लस। तो इसलिए फिर हमने इसको अलग अलग ब्रेक किया, zero minus f of g x. अब ये कहाँ है? ज़ीरो माइनस को जा रहा है, तो जी का वैल्यू कहाँ जाएगा? अगर ये ज़ीरो माइनस को जा रहा है तो जी का वैल्यू कहाँ जा रहा है? वन को, ये वन को। ठीक है, अब एफ़ तो हमेशा कॉन्टिन्यूस है, एफ़ तो ये वाला definition x minus one x minus two, तो ये तो हमेशा कॉन्टिन्यूस है, तो ये नहीं पूछेगा कि जो तुम्हारा वैल्यू वन को जा रहा है वो एक से छोटा है या बड़ा है, ये सब नहीं पूछेगा। अगर ये वैल्यू वन को जा रहा है, एक्स का वैल्यू वन को जा रहा है, मतलब एफ़ के अंदर जो वैल्यू है अगर वो वन को जा रहा है तो ये पूरा वैल्यू कहाँ जाएगा? ज़ीरो को। तो ये पूरा वैल्यू कहाँ गया? ज़ीरो को। तो ये लिमिटिंग वैल्यू कितना आ गया? ज़ीरो। तो एल एच एल कितना आ गया? ज़ीरो। इसका मतलब क्या है कि limit x is tending toward zero minus h x, f of g x को हमने एच एक्स बोल रखा है इसको, तो एल एच एल कितना आ गया? ज़ीरो। ऐसे अगर हम आर एच एल की बात करें, x is tending toward zero plus f of g x, ये ज़ीरो प्लस को जा रहा है, तो जी का वैल्यू कहाँ जाएगा? टू को, सॉरी, तो इस जी का वैल्यू कहाँ जा रहा है? टू को। एफ हमेशा कॉन्टिन्यूस है तो वापस एफ नहीं पूछने वाला कि ये टू प्लस है या टू माइनस है। तो एफ में अगर वैल्यू टू को जा रहा है, सॉरी ये एफ में अगर ये वाला वैल्यू टू को जा रहा है, एक्स का वैल्यू अगर टू को जा रहा है, मतलब आर्ग्यूमेंट का वैल्यू टू को जा रहा है, तो ये पूरा वैल्यू कहाँ जाएगा? ज़ीरो को। तो ये फिर कहाँ गया? ज़ीरो। तो ये कितना हो गया? ज़ीरो। तो यहाँ से Limit x is tending toward zero plus h x, वो भी ज़ीरो हो गया। तो इन दोनों जगह से क्या गया, तो वैल्यू बराबर आ गया। तो यहाँ से हमें पता लगा कि limit x is tending toward zero, मतलब पूरा limit L H L R H L नहीं, that is equal to limit x is tending towards f of g x. H x is nothing but f of g x, h x लिखो एफ ऑफ जी एक्स लिखो, एक ही बात है। इसका जब हमने L H L R H L यहाँ पे कैलकुलेट किया तो ये भी जीरो आया एंड ये भी जीरो आया। तो because दोनों जीरो आ गया तो इसलिए ये लिमिट एग्जिस्ट करता है, वैल्यू जीरो आ गया इस वाले केस में, ठीक है। और सबसे पहले हमने यहाँ पे फंक्शनल वैल्यू कैलकुलेट कर चुके हैं, ये वो भी जीरो है। तो h zero and h zero is equal to f of g of zero is also zero. तो ये दोनों वैल्यू बराबर आ गया। This implies functional value and limiting value दोनों बराबर हैं एंड बराबर इक्वल्स टू जीरो। तो this implies function f of g x is continuous at x is equals to zero. ठीक है, यही चेक करना था हमें, at x is equals to zero. तो अब तुम्हें ये समझ में आ गया होगा कि continue, continuous of discontinuous, discontinuous of continuous, इन सब के बारे में डायरेक्टली कुछ कमेंट नहीं कर सकते। जैसे इस वाले केस में तो बाहर वाला फंक्शन कॉन्टिन्यूस था, अंदर वाला फंक्शन डिसकॉन्टिन्यूस था, तो भी इस पूरे पे पूरा फंक्शन बाद में क्या बन गया, कॉन्टिन्यूस बन गया। तो ऐसा तो हो सकता है। तो इफेक्टिवली हमने क्या बोला कि Composite फंक्शन में अगर कॉन्टिन्यूस ऑफ कॉन्टिन्यूस लिखा है, दोनों हमेशा कॉन्टिन्यूस है, एक पॉइंट पे भी नहीं कर सकते। अगर दोनों हमेशा कॉन्टिन्यूस है तब तो वो पूरा फंक्शन कॉन्टिन्यूस हो जाएगा। बाकी सारे केसेस में डिसकॉन्टिन्यूस ऑफ कॉन्टिन्यूस या फिर कॉन्टिन्यूस ऑफ डिसकॉन्टिन्यूस या फिर डिसकॉन्टिन्यूस ऑफ डिसकॉन्टिन्यूस, इन सारे केसेस में पूरा वैल्यू निकाल के ही बताने, बताएंगे कि वो कॉन्टिन्यूस है या नहीं। ऐसे ही देख के नहीं बोल सकते, हवा में नहीं बोल सकते देख के, ठीक।